नमस्कार दोस्तों, एक बार आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने YouTube channel Dear Guruji पर। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को यहाँ पर पता है, डेली दोपहर में एक बजे आप सभी की जो रीजनिंग की क्लास है बिल्कुल लाइव चलती है। तो यहाँ पर काफ़ी लोग देखिए धीरे धीरे जुड़ना स्टार्ट हो चुके हैं, तो बहुत ही अच्छी बात है। वीडियो को लाइक और शेयर करके अपना जो अटेंडेंस है वो लगा दें। और इसके साथ ही साथ दोस्तों, अगर आप लोग अभी तक हमसे Telegram पे, Instagram पे नहीं जुड़े हो तो आप लोग जुड़ सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया गया है। और आप सभी को जैसा कि पता ही है कि डेली मेरी दो से तीन क्लासेज जो है अनअकैडमी पे भी चलती हैं। डेली समय तो तीन क्लासेज चल रही है, तो आप लोग अनअकैडमी मेरी जो क्लासेज है ज्वाइन कर सकते हैं। बिल्कुल फ्री में क्लास ज्वाइन करने के लिए आपको सिंपली अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है और वहाँ पे आप लोग मुझे इस नाम से, मृत्युंजय जायसवाल नाम से मुझे फॉलो कर सकते हैं। और मेरी प्रोफाइल में जा कर के काफ़ी लोग जो है कैटेगरी भूल जाते हैं, तो U P P S C category, ठीक है, U P P S C category state P C S में जाकर के आप चूज कर लीजिएगा और इस कैटेगरी में मैं आपको मिल जाऊंगा और वहाँ पे आपको फॉलो करना है। और मेरी क्लासेस का फ़ायदा फ्री में उठाने के लिए आप लोग Dear Guruji कोड का यूज कर सकते हैं, जिससे आप लोग मेरी क्लासेस को अनलॉक कर सकते हैं। और इसी कोड की मदद से आप लोग को मैक्सिमम डिस्काउंट भी मिल सकता है अगर आप लोग किसी भी जो है प्लस वाले प्लान को जो है परचेज करते हैं, कोई भी आइकॉनिक प्लान जो है लेते हैं तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा अगर आप लोग इस कोड का यूज करेंगे तो। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। तो जितने भी लोग यहाँ पर जुड़े हैं फटाफट यार आप लोग सब, सभी लोग कॉपी पेन उठा लो और जवाब देते हुए चलिएगा। तो पहला क्वेश्चन देखिए आपका यहाँ पर क्या कह रहा है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बिना कॉपी पेन के भी क्वेश्चन लग जाएगा कि यदि नारंगी को मक्खन कहा जाए, मक्खन को साबुन कहा जाए, साबुन को स्याही कहा जाए, स्याही को शहद और शहद को क्या कहा जाता है भाई नारंगी, तो कपड़ा धोने के लिए क्या काम आता है? तो भाई कपड़ा किससे धोगे आप लोग? सिंपल सी बात है, साबुन से धोगे। और साबुन को देखिए क्या कहा गया है, साबुन को देखा जाए तो यहाँ पर स्याही, ध्यान से देखिएगा यहाँ पर साबुन यहाँ पर है और उसको स्याही कहा गया है, तो इस वजह से यहाँ पर देखा जाए तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा भाई, स्याही। ऑप्शन नंबर जो इसका डी दिया गया है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि भाई एक दुकान में नौ नारंगी की कीमत पाँच सेब के बराबर है। पाँच सेब की कीमत देखिए पिछले वाले क्वेश्चन की तरह ही है, बस समझिएगा इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि पाँच सेब की कीमत तीन आम के बराबर है और चार आम की कीमत नौ नींबू के बराबर। थोड़ा सा मैथमेटिक लगाना है यहाँ पर तो, और तीन नींबू की कीमत अगर आपकी अड़तालीस पैसे है तो एक नींबू की कीमत क्या होगी? अब आप, आप बताइए सर, तीन नींबू की कीमत कितनी है? अड़तालीस पैसे है। तो बताओ सर यहाँ पर नौ नींबू दिया गया तो नौ नींबू की कीमत कितनी हो जाएगी भाई? अगर तीन नींबू की कीमत जो है आपकी, नींबू या नींबू जो भी लिख सकते हो आप लोग, इसकी कीमत कितनी भाई? अड़तालीस पैसे है। तो बताइए सर नौ नींबू की कीमत कितनी हुई? समझिएगा भाई, तीन, तीन से तीन में गुणा हुआ है ना, तो अड़तालीस गुणे कितना हो जाएगा तीन, यानी कि आपका जो भी आएगा अड़ता तीन अठे चौबीस हो जाएगा और तीन चौका बारह, यानी कि आपका बारह दो चौदह, एक सौ चौवालीस पैसा हो गया नौ नींबू की कीमत। अब आप देखिए नौ नींबू की जो कीमत है वो चार आम के बराबर है, यानी कि हम लोग लिख सकते हैं इस, इसलिए चार आम की कीमत कितनी हो जाएगी बताइए, उल्टा चल रहे आ रहे उल्टा, चार आम की कीमत देखिए एक सौ चौवालीस पैसा हो जाएगा। अब ध्यान से देखिएगा, तीन आम बराबर है पाँच सेब के, तो हमसे यहाँ पर नारंगी पूछा गया, एकदम पीछे जाना है। तो तीन आम बराबर है किसके भाई, पाँच सेब के। अब बताओ अगर चार आम आपका एक सौ चौवालीस पैसे के बराबर है तो एक आम किसके बराबर होगा, एक आम की कीमत हो जाएगी एक सौ चौवालीस डिवाइड बाई आपका क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। हमको कितना आम चाहिए, तीन आम चाहिए, तो तीन आम की कीमत कितनी हो जाएगी, तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे, एक सौ चौवालीस बटे चार गुणे तीन हो गया। अब यहाँ पर जो एक सौ चौवालीस बटे तीन आया, समझिएगा हमें पता है कि एक सौ चौवालीस बटे तीन जो है किसके बराबर है, एक सौ चौवालीस बटे तीन जो है आपका देखा जाए तो इसको कुछ कट रहा क्या, यहाँ पर अगर देखें तीन से एक कट जाएगा, देखिए तीन चौका बारह, तीन माफ़ कीजिएगा तीन चौका बारह यहाँ पर हो जाएगा और तीन अठे चौबीस हो जाएगा। अड़तालीस गुणे तीन कितना हो जाएगा सर, सिंपल से इसका अड़तालीस गुणे तीन कर देंगे। एक बार फिर से चेक कर लेते हैं, यहाँ पर चार है, माफ़ कीजिएगा यहाँ पर चार था, माफ़ कीजिएगा भाई यहाँ पर चार था, चार तीन बारह, चार छक्का चौबीस, यानी कि छत्तीस गुणे तीन हो जाएगा। और छत्तीस गुणे तीन का मान कितना आ गया देखा जाए तो अगर इसको हल करेंगे तो छत्तीस गुणे तीन ही रहने दो, यानी कि तीन आम की कीमत कितनी आ गई, छत्तीस गुणे तीन आ गई। अब देखो भाई तीन आम की जो कीमत है वो किसके बराबर है, पाँच सेब के बराबर, यानी सिंपल सा लिख सकते हैं कि पाँच सेब की जो कीमत होगी वो कितनी हो जाएगी, छत्तीस गुणे तीन के बराबर हो जाएगा। अभी एकदम लाइन से चलते आ रहे हैं, बिल्कुल समझ जाएंगे। अभी एक बार फिर से मैं समझा दूंगा, समझ में आ जाएगा। एक बार पूरा देख लो। पाँच सेब की कीमत कितनी होगी, तीन छत्तीस गुणे तीन बराबर होगी, और पाँच सेब जो है किसके बराबर है, नौ नारंगी के। इसलिए अगर पाँच सेब नौ नारंगी के बराबर है तो जब पाँच सेब कीमत इतनी है तो नौ नारंगी की भी कीमत कितनी होगी, इतनी ही होगी। कितनी होगी भाई, छत्तीस गुणे तीन ही होगा। अब भाई ये नौ नारंगी की कीमत छत्तीस गुणे तीन है ना, हमें कितनी नारंगी चाहिए, हमें सिर्फ और सिर्फ एक नारंगी चाहिए। तो एक नारंगी की कीमत चाहिए तो इसमें छत्तीस गुणे तीन में हम लोग इसी नौ से क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। एक एक रूल लगाया यहाँ पर, नौ चौका छत्तीस, चार तीन कितना हो गया आपका, बारह पैसा आ गया। यहाँ पर देखिए बारह पैसा जितने लोगों ने जवाब दिया है, कुछ लोगों ने देखिए जवाब दिया है बट कुछ लोग को समझ में नहीं आया, तो फिर से समझ लीजिए। देखिए तीन नींबू की कीमत अड़तालीस पैसा दिया गया है, कितना दिया था भाई, तीन नींबू कीमत दिया गया था अड़तालीस पैसा। तो हमें पताना था पहले नौ नींबू कीमत कितनी हुई। अब हमने नौ नींबू क्यों निकाला, क्योंकि यहाँ पर देखो नौ नींबू दिया गया था, तो हमने नौ नींबू कीमत निकाला तो अड़तालीस गुणे भाई तीन नींबू है तो तीन से उड़ा कर देंगे तो तीन त्रिक नौ, तो यहाँ पर तीन से उड़ा कर दिया, एक सौ चौवालीस पैसा आ गया। अब एक चीज़ बताओ सर, जो ये नौ नींबू है किसके बराबर था, चार आम के बराबर था। तो अगर नौ नींबू की कीमत एक सौ चौवालीस पैसा है तो भैया चार आम की भी कीमत कितनी होगी, एक सौ चौवालीस ही पैसा होगा। लेकिन अब यहाँ पर तीन आम दिया गया है तो हमें तीन आम की कीमत निकालनी है। तो चार आम की कीमत अगर आपके एक सौ चौवालीस पैसा है तो एक आम की कीमत देखिए, एक आम की कीमत कितनी होगी, एक सौ चौवालीस बटे चार। यहाँ पर जो होता है उसको डिवाइड करते हैं चार से। अगर एक आम की कीमत एक सौ चौवालीस बटे चार आया तो तीन आम की कीमत कितनी हो जाएगी, एक सौ चौवालीस बटे चार गुणे तीन कर देंगे, चार से इसको काट दिया, छत्तीस गुणे तीन आ गया। तो ये जो तीन आम की कीमत आ गई कितनी भाई, तीन आम की कीमत आ गई आपकी छत्तीस गुणे तीन पैसा। अब देखिए जो तीन आम था वो किसके बराबर था, पाँच सेब के बराबर था, यानी कि पाँच सेब भी आपका कितना हो जाएगा, छत्तीस गुणे तीन के बराबर हो जाएगा, क्योंकि तीन आम और पाँच सेब इक्वल दाम के हैं, तो पाँच सेब की कीमत कितनी होगी, छत्तीस गुणे तीन पैसे के बराबर होगी।
अब यहाँ पर देखा जाए तो पाँच सेब दिया गया था नौ नारंगी के बराबर, यानी कि पाँच सेब नौ नारंगी के बराबर हो गया। तो यहाँ पर अगर पाँच सेब की कीमत छत्तीस गुणे तीन है तो नौ नारंगी की कीमत भी कितनी होगी, छत्तीस गुणे तीन ही होगा। अब नौ नारंगी की कीमत अगर आपका छत्तीस गुणे तीन है तो एक नारंगी की कीमत हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, तो छत्तीस गुणे तीन को हमने नौ से भाग दे दिया, आंसर कितना आ गया आपका, बारह पैसा आ गया। I hope question आपको समझ में आया होगा, और जिसको नहीं आता समझ में ना, वीडियो खत्म होने के बाद फिर से एक बार रिपीट करके देखा करो, अपने आप समझ में आ जाएगा। या जो वीडियो इसको बाद में देख लें, राइट में ही देख रहे हैं वो लोग पीछे करके भी देख सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कह रहा है, कुछ लड़के ने अकाल राहत फंड के लिए चार सौ रुपये एकत्रित किए, प्रत्येक लड़के ने पच्चीस पैसे के उतने ही सिक्के दिए जितने कुल लड़के थे, तो लड़कों की संख्या कितनी है? भाई पच्चीस पैसे के उतने ही सिक्के दिए जितने कि आपके कुल लड़के थे, मान लेते हैं भाई यक्स लड़के थे, यही तो हो गया ना, बराबर। भाई अगर एक लड़का एक ए, ए, उतने ही पैसे सिक्के दिए जितने कि कुल लड़के थे। इस क्वेश्चन समझना बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा सा लॉजिक समझो इस क्वेश्चन का। भाई टोटल पच्चीस पैसे के सिक्के देने हैं, तो मान लेते हैं भाई कितने लड़के हैं आपके, एक्स लड़के हैं। कितने लड़के हैं भाई आपके, एक्स लड़के हैं। अगर एक लड़का जो है पच्चीस पैसे का उतना सिक्का दे रहा है, यानी कि एक लड़का अगर पच्चीस पैसे के एक्स सिक्के दे रहे हैं भैया, पच्चीस पैसे कितने सिक्के दे रहे हैं भैया आपके, एक्स सिक्के दे रहे हैं, तो आप चीज़ इस चीज़ को यहाँ पर समझिए, थोड़ा सा यहाँ पर मैथ आपको लगाना पड़ेगा। देखिए क्या मैं कहना चाह रहा हूँ भाई, कुल सिक्कों की जो संख्या होगी, कुल सिक्कों की संख्या कितनी हो जाएगी भाई, चार सौ रुपये टोटल है आपके, कितने भाई आपके, चार सौ रुपये हैं। तो यानी कि चार सौ रुपयों की अगर हम बात करते हैं तो इसको पहले हम लोग पैसे में बदल लेते हैं। पैसे में कैसे बदलेंगे भाई, पैसे में बदलने के लिए चार सौ गुणे कितना करना पड़ेगा हमें, सौ करना पड़ेगा। तो चार सौ गुणे सौ करेंगे तो आपका जो भी आएगा, तो ये चार सौ गुणे सौ इतने पैसे होंगे, और ये पच्चीस पैसे चाहिए ना, तो बटे के कितना, कितना कर देंगे पच्चीस। तो आप खुद बताओ कुल सिक्कों की संख्या आ जाएगी नहीं आ जाएगी, पच्चीस चौका सौ और चार गुणे चार करेंगे कितना, सोलह सौ सिक्के आ जाएंगे। अब आप कहोगे सर सोलह सौ सिक्के हमने ये क्यों निकाला है, समझो भाई टोटल चार सौ रुपये एकत्रित किए गए थे, वो पच्चीस पच्चीस पैसे के सारे सिक्के थे। सारे सिक्के किसके किसके थे भाई, पच्चीस पच्चीस पैसे के थे। तो सोलह सौ सिक्के मिलकर के तो भैया चार सौ रुपया बनेगा, क्योंकि सारे सिक्के पच्चीस पैसे के थे। ये चीज़ बताओ सबको समझ में आया कि नहीं समझ में आया कि टोटल सिक्कों की संख्या कितनी थी आपकी, सोलह सौ रुपये थी। अब क्या कहा जा रहा है कि पच्चीस पैसे के उतने ही सिक्के दिए गए जितने लड़के थे। तो मान लेते हैं लड़कों की संख्या यक्स है और लड़के सारे उतने ही सिक्के दे रहे हैं, तो गुणे एक्स हो जाएगा, बराबर कितने भाई आपके, सोलह सौ के बराबर है। तो यक्स स्क्वायर का मान कितना आ गया आपका, सोलह सौ। तो यक्स का मान कितना आ जाएगा दोस्तों आपका, चार सौ आ जाएगा। तो यहाँ पर चार सौ नहीं चालीस आएगा, माफ़ कीजिएगा, चालीस गुणे चालीस करेंगे तो सोलह सौ हो जाएगा। तो चालीस यहाँ पर जितने लोग ऑप्शन नंबर बी जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। समझ में आ गया, थोड़ा सा मैथ लगाना था यहाँ पर, बट I hope समझ में आ गया होगा आपको। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कह रहा है, निम्नलिखित विकल्पों में से भिन्न को छांटना है। डिफरेंट को यहाँ पर आप सभी को छांटना है, डिफरेंट यहाँ पर बताइए क्या हो जाएगा। देखते हैं कितने लोग यहाँ पर जवाब जो देते हुए चलते हैं। तो यहाँ पर देखिए ध्यान से इस क्वेश्चन में बैलगाड़ी है, साइकिल है, कार है और स्लेज है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो भाई बैलगाड़ी, साइकिल, कार और स्लेज में आपका डिफरेंट कौन सा हो सकता है, स्लेज। यहाँ पर स्लेज जो है अन्य से भिन्न है क्योंकि सारी गाड़ियाँ हैं, बट स्लेज ऐसा कुछ नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर डी जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या बोला गया, ध्यान से देखिएगा और समझने का प्रयास कीजिएगा कि भाई सत्तर पाँच सौ साठ, ये सेम क्वेश्चन शायद कल वाले टेस्ट में मिला था। I hope ये क्वेश्चन शायद सेम टू सेम क्वेश्चन कल वाले टेस्ट में मिला था, बट फिर भी देखते हैं कितने लोग यहाँ पर जवाब जो है देते हैं। तो देखिए यहाँ पर बहुत सिंपल सा है भाई, सत्तर गुणे क्या किया गया, आठ किया गया है, ठीक है। फिर पाँच सौ साठ गुणे नौ किया गया है और पाँच हज़ार चालीस गुणे दस किया गया है, यानी कि देखिए आठ गुणे नौ गुणे दस, तो यहाँ पर इसके पहले क्या गुणे सात, तो किसमें भाई सात से गुणा करेंगे सत्तर आ जाएगा, तो दस में, दस में अगर हम लोग सात से गुणा कर दें तो आपका अगला नंबर सत्तर आएगा। तो इस वजह से यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका ए दिया गया है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए दोस्तों आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या बोला गया, क्या पूछा गया है कि भाई आठ सौ सत्तावन, ध्यान से देखिएगा, eight five seven nine six nine और आपका सेवन फोर फाइव और आपका ग्यारह सौ तिरानवे। तो आपको बताना है यहाँ पर जो है अगला क्या हो जाएगा, फटाफट बताना है यहाँ पर अगला जो नंबर है किसका आएगा। तो ध्यान से देखते हैं इस क्वेश्चन को। तो भाई इस क्वेश्चन में क्या करना है, सिंपली है। तो यहाँ पर अगर देखा है तो आठ सौ सत्तावन है ना, इस क्वेश्चन में थोड़ा सा यहाँ पर लॉजिक लगेगा भाई, क्या लगेगा देख लीजिए। नौ सौ उनहत्तर है और आपका सात सौ पैंतालीस है, थोड़ा सा बड़ा लिख रहा हूँ जिससे आपको देखे, और अगला ग्यारह सौ तिरानवे है। तो पहले इनके बीच में अंतर देखिए, फटाफट मैं आपको बताते चलता हूँ। देखिए इनके बीच में अंतर है प्लस एक सौ बारह का, देखिए प्लस हुआ ना एक सौ बारह का, और इसमें देखिए डिफरेंस आ गया कितना, माइनस दो सौ चौबीस का। कितना अंतर है भाई, माइनस दो सौ चौबीस का। और इनमें अगर देखा जाए तो प्लस दो सौ चार सौ अड़तालीस का प्लस आया है, ठीक है भाई। अब देखो एक सौ बारह दूनी दो सौ चौबीस दूनी चार सौ अड़तालीस, ये तो गुणे दो गुणे दो हो रहा, समझ में आ रहा है। लेकिन एक सौ बारह से पहले प्लस था, फिर माइनस हुआ, फिर प्लस हुआ, तो अगला क्या हो जाएगा, माइनस होगा। और माइनस कितना होगा भाई, चार सौ अड़तालीस दूना कितना होता है सर, आठ सौ छियानवे। ध्यान से देखिएगा आठ सौ छियानवे माइनस होगा, तो ग्यारह सौ तिरानवे में से अगर हम लोग एट नाइन सिक्स माइनस कर देंगे तो आपका कितना आंसर आ जाएगा भाई, फटाफट यहाँ पर जवाब देते चलेंगे टू नाइन्टी सेवन। क्या हो जाएगा भैया, टू नाइन्टी सेवन, यानी कि जितने लोगों ने यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जवाब दिया है वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। क्लियर है सभी लोग? चलिए भाई फटाफट यहाँ पर सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे। क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछा गया है, thirty three twenty eight twenty four question mark nineteen और आपका एटीन दिया गया है। फटाफट यहाँ पर बताते चलेंगे यहाँ पर कितने कितने का अंतर आया है और क्या जो है यहाँ पर आंसर हो सकता है। देखिए तैंतीस और अट्ठाईस में देखिए पाँच का अंतर है, माइनस पाँच हुआ है। अट्ठाईस और चौबीस में देखा है तो माइनस चार का अंतर हुआ है, ठीक है। अगला यानी कि माइनस तीन आना चाहिए, तो चौबीस में से तीन घटाओ कितना हो जाएगा भाई, चौबीस में से तीन घटाएंगे इक्कीस हो जाएगा, यानी कि माइनस तीन का अंतर आया। फिर देखो इक्कीस में से दो घटाओ उन्नीस में से एक घटाओ अट्ठारह, बिल्कुल सही बात है सर, यहाँ पर माइनस तीन ही करेंगे तो चौबीस में से तीन घटाने पे इक्कीस आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर ए जितने लोग जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, तीन है, चौदह है, सैंतालीस है, क्वेश्चन मार्क है आपका यहाँ पर चार सौ तैंतालीस है। तो आप लोग बताइए सर यहाँ पर जो क्वेश्चन मार्क दिया गया इस क्वेश्चन मार्क के प्लेस पर क्या आ सकता है। फटाफट यहाँ पर आप सभी लोग जो है प्रयास करते हुए चलिएगा, इसके स्थान पे जो है आपका क्या आ सकता है। तो देखिए भाई एक तीन के बाद देखिए चौदह आया है, तो अंतर कितने का हो भाई, अंतर देखा है तो तीन और चौदह में तो वैसे तो अंतर देखा जाए तो चौदह और सैंतालीस में अलग हो जाए। तो यहाँ पर देखिए गुड़े वाला अंतर कुछ हो सकता है ना, जैसे तीन त्रिक का कितना होता है नौ, तीन त्रिक का नौ, नौ पाँच कितना हो गया आपका चौदह, ठीक है। अब देखिए चौदह तिया कितना होता है भाई आपका बयालीस, बयालीस पाँच कितना हो जाएगा आपका सैंतालीस होगा नहीं होगा। इसी तरह सैंतालीस गुणे तीन करेंगे तो सैंतालीस गुणे तीन प्लस पाँच करेंगे तो सैंतालीस गुणे तीन कितना होता है भाई आपका एक सौ तीन सौ इक्कीस, एक सौ इकतालीस होता है। एक सौ इकतालीस और पाँच कितना हो जाएगा एक सौ छियालीस हो जाएगा। तो गुणे तीन प्लस पाँच का अंतर देखिए सब में चल रहा है, तो इस हिसाब से कौन सा आंसर करेक्ट होगा भाई, एक सौ छियालीस वाला कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर बी वाला दिया गया, ठीक है भाई। तो ऑप्शन नंबर जो इसका बी वाला है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या बोला गया है, तीन बजे से चार बजे के बीच किस समय आ, मिनटों यानी कि किस समय दोनों सुइयां एक दूसरे पर होंगी। हमने एक दिन आपको बताया था जब दोनों सुइयां एक दूसरे के ऊपर होती है तो उनके बीच का जो कोण होता है कितना होता है, जीरो डिग्री का होता है। और मैंने आपको कल भी फॉर्मूला बताया था, परसों भी फॉर्मूला बताया था। क्या फॉर्मूला बताया था भाई, m बराबर दो बटे ग्यारह, उसके बाद आपका मैंने बताया था क्या, दो बटे ग्यारह ब्रैकेट में लिख सकते हो एच प्लस या एच गुणे, सॉरी इस वाले फॉर्मूले से आ जाएगा, हाँ इस वाले फॉर्मूले से आ जाएगा। मैं एक बार फिर से एक बार लिख देता हूँ फॉर्मूला। फॉर्मूला ये होता है एम मिनट निकालना हमको ना, तो एम बराबर हो जाएगा दो बटे ग्यारह। उसके बाद यहाँ पर होता है क्या, एच वन होता है, यानी कि जितना भी एच आपका दिया गया है, तो एच मान लेते हैं कितना है आपका यहाँ पर, देखिए एच, एच कितना हो भाई, तीन बजे से लेकर चार बजे के बीच करना है, यानी कि तीन हो जाएगा, एच तीन हो जाएगा। और गुणे थर्टी एच होता है ना, यानी कि गुणे तीस हो जाएगा, और प्लस माइनस क्या होता है भाई आपका थीटा होता है। थीटा का मान कितना आपका जीरो है। फिर से फॉर्मूला जिसको नहीं पता है, दो बरा दो बटे ग्यारह ब्रैकेट में थर्टी एच और प्लस माइनस थीटा, बस ये फॉर्मूला याद रखिएगा। इस फॉर्मूले से एच पूछे, थीटा पूछे, एम पूछे, आप कुछ भी निकाल सकते हो, ठीक है भाई। तो यहाँ पर देखिए इसको हल कर लेते हैं, दो बटे ग्यारह गुणे तीस गुणे तीस, तीन करेंगे कितना हो जाएगा आपका नब्बे हो जाएगा, नब्बे दूना कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी, तो एक सौ अस्सी बटे कितना आ गया ग्यारह। तो इसको हल कर लेंगे, देखिए कितना आ जाएगा सोलह सही चार बटे ग्यारह के आसपास आएगा। तो इतना मिनट जो है आपका आंसर हो जाएगा कि तीन बजकर सोलह सही चार बटे ग्यारह मिनट पर दोनों सुइयाँ जो हैं एक दूसरे के ऊपर होंगी। क्लियर है। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर अगर हम बात करते हैं।
सिक्सटी नंबर क्वेश्चन, तो किसी घन के सभी सतहों को इस तरह से पेंट किया जाता है जिससे दो संलग्न फलकों के रंग एक समान ना हो। इस कार्य के करने के लिए कम से कम कितने प्रकार के रंगों की आवश्यकता होगी? किसी भी घन में आपने देखा भाई कितने प्रकार के रंग जो है एक तरह के हो सकते हैं जब कि अगल बगल के जो रंग एक जैसे ना हो। तो सिंपल सी बात है, आपने हमेशा देखा तीन कलर के रंग से आप लोग सिंपली कर सकते हो। सिंपल सा इसको याद कर लीजिएगा, तीन तरह के रंगों से आप लोग कर सकते हो। तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो आपसे यहाँ पर क्या बोला गया, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर अगर हम बात करते हैं इकसठ के बारे में, देखिए इकसठ और बासठ में दो क्वेश्चन, ये आपका जो दिया गया है, ये जो प्रश्न दिया गया है इस पे दो क्वेश्चन आपके लग सकते हैं। देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। पांच लड़कियां एक मेज पर छाया चित्र खिंचवाने के लिए बैठी हैं। पांच लड़कियां जो है एक मेज पर छाया यानी फोटो खिंचवाने के लिए बैठी हैं। अब यहाँ पर कह रहा है सीमा रानी के बाईं ओर तथा बिंदु के दाईं ओर है। अब समझिएगा इस क्वेश्चन को, सीमा जो है, सीमा किसके दाईं ओर समझिएगा, सीमा रानी के बाईं ओर है। अब देखो रानी यानी कि रानी यहाँ पर होगा, कहाँ पर होगा भाई, रानी इस साइड होगा कि इस साइड होगा, किसी के बाईं ओर है। अगर यहाँ पर सिंपल से देखा जाए तो यहाँ पर रानी हो जाएगा। अब रानी के देखो ये देखो ये बायां होता है, समझिएगा ये बायां होता है और ये दायां होता है, अपने हाथ के हिसाब से देखा जाए तो सीमा जो है रानी के बाईं ओर है और किसके दाईं ओर है भाई, आ, बिंदु के दाईं ओर, यानी कि इस साइड बिंदु हो जाएगी। चलिए भैया अगला कह रहा है कि मैरी रानी के दाईं ओर है। देखो रानी का दायां इस साइड होता है ना, तो रानी के दाईं ओर कौन होगी, मैरी हो गई। और रीता रानी और मैरी के मध्य में, रानी और मैरी के मध्य में कौन है भाई, रीता है। यानी कि भाई इनके बीच में एक लोग को पहले बिठाना पड़ेगा, इनके बीच में एक लोग को पहले बिठा दो, किसको भाई, रीता को बिठाल देते हैं। तो यहाँ पर रीता हो जाएगा और यहाँ पर मैरी हो जाएगा। तो रानी और मैरी के बीच में देखिए रीता होगी। तो पांचों लड़कियां बैठ गई, बिल्कुल इसी क्रम में बैठेंगी। देखिए बिंदु, सीमा, रानी, रीता, मैरी। तो दो क्वेश्चन पूछा गया है। तो छाया चित्र में बाईं ओर, बायां ओर देखो ये वाला साइड होता है ना, बाईं ओर से दूसरे स्थान पे कौन है, तो पहले स्थान पे बिंदु, दूसरे स्थान पे कौन है भाई, सीमा है। तो बिल्कुल सही बात है सर, ऑप्शन नंबर जो इसका डी है करेक्ट हो जाएगा। ये एक बार याद कर लो, बिंदु, सीमा, रा, रानी, रीता, मैरी याद कर लो, फिर अगले क्वेश्चन का जवाब देते हुए चलिएगा। याद कर लो या एक बार देख लो, नोट कर लो, तो बहुत ही अच्छी बात है। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया छाया चित्र में दाईं ओर से दूसरे स्थान पे कौन है। दाईं ओर से पूछा गया ना, तो देखो भाई दायां ओर क्या आपका मैरी है, दूसरे स्थान पे कौन है, पहले स्थान पे मैरी, दूसरे स्थान पे रीता है। तो करेक्ट आंसर बताइए क्या हो जाएगा सर, बिल्कुल सही बात है सर, रीता। जितने भी साथी यहाँ पर रीता जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर बी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। क्लियर है सभी लोग? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कहना चाह रहा है, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर हम बात करते हैं तिरसठ की। तो क्या पूछा गया कि पांच बच्चों के आयु का मध्यमान आठ वर्ष है, यदि पिता की आयु भी मिला दे तो मध्यमान में सात वर्ष की वृद्धि हो जाती है, तो पिता की आयु बताइए कितनी हो जाएगी। सिक्सटी थ्री, फटाफट यहाँ पर जवाब जो देते हुए चलेंगे।
पांच लोग हैं, उनकी आयु का मध्यमान यानी कि औसत आठ साल है। समझो भाई, पांच लोगों की आयु का औसत आठ साल है, तो इन पांचों का योग कितना होगा? मैंने बताया था इन सब का, इन दोनों का गुणा करते हैं, यानी कि जितने लोग हैं और जितना उनका औसत होता है उनका गुणा कर दो, तो यानी कि इनका योग कितना हो गया चालीस। अब इसमें पिता की आयु जो है मान लेते हैं यक्स है, इनकी आयु को मिला दिया जाए तो इनका मध्यमान जो है सात बढ़ जाता है। तो भाई मध्यमान निकालने के लिए क्या होता है भाई, मध्यमान निकालने का एक तरीका क्या होता है कि जैसे चालीस ये पाँच लोगों का था, उसमें एक लोग मैंने बढ़ा दिया, यानी कि टोटल छः लोग हो गए, तो बट्टे छः कर दो मध्यमान आ जाता है। तो मध्यमान देखिए पहले कितना था मध्यमान आठ, अभी सात बढ़ गया, तो आठ और सात कितना हो जाएगा आपका पंद्रह हो जाएगा। इसको हल करिए तो चालीस प्लस यक्स बराबर पंद्रह गुणे छः कितना हो जाएगा नब्बे हो जाएगा। तो यक्स का मान आ जाएगा नब्बे में से चालीस घटाओ पचास आ जाएगा। तो अगर यक्स का मान भाई पचास आया तो हमसे क्या पूछा गया था कि पिता की आयु, तो यक्स तो पिता की आयु ही थी, तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही बात है पचास हो जाएगा। तो जितने भी लोग यहाँ पर पचास जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर डी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। चलिए साथियों आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर अगर हम बात करते हैं सिक्सटी फाइव के बारे में, तो यदि एसाइन को किसी कूट भाषा में S A S I N G लिखा जाता है तो किडनैप को कैसे लिखेंगे। देखिए आसान क्वेश्चन है, थोड़ा सा प्रयास करेंगे तो अपने आप जो है क्वेश्चन का आंसर जो आपके सामने होगा, आप लोग लगा भी ले जाओगे। तो देखते हैं कितने लोग यहाँ पर जवाब देते हैं करेक्ट। तो देखिए यहाँ पर सिंपली क्या किया गया, ध्यान से समझिएगा इस क्वेश्चन में क्या किया गया, कुछ भी टफ नहीं है भाई। आपका S A S S I G N है, तो इसको क्या लिखा गया, S A S I N G. तो यहाँ पर देखिए क्या है भाई, यहाँ पर जो ये यस ए एस था इसको इन दोनों के बीच में इस पहले वाले नंबर को ले आए, ठीक है। उसके बाद आई जी एन में देखा है तो एन एन पहले हो गया, जी बाद में हो गया, बस यही हुआ है, एन पहले हुआ जी बाद में हो गया है। तो यही किडनैप में करेंगे K I D N A P N A P. तो यहाँ पर देखो आई के को बीच में ले आओ तो आई के डी हो जाएगा, एन वैसे ही रहेगा, ए पी को बदल दो पी ए हो जाएगा, तो I K D N P A, ठीक है भाई। I K D N P A किस में आ रहा है भाई, I K D N P A देखा जाए तो ऑप्शन नंबर बी में आ रहा है, बिल्कुल सही बात है, ऑप्शन नंबर बी में आ रहा है। तो जितने लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। क्लियर है भाई सभी लोग, समझ में आ गया क्वेश्चन कि नहीं? समझ में आना चाहिए, बस यही मेरा एक मकसद है। आप लोग पेपर में अच्छे से करके आओ, बस यही मकसद। समझ में आ रहा हो तो यार एक एक लाइक जो है करते हुए चलिएगा, जिससे क्या बोलते हैं थोड़ा सा यार सपोर्ट मिल सके, चैनल को शेयर कर सके कर सके आप लोग, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या बोला गया है, ध्यान से देखिएगा कि भाई इसको आपको बताना है कि अनुपस्थित जो अक्षर है उनको बताना उनके स्थान पे क्या आ जाएगा। फटाफट यहाँ पर जवाब देते हुए चलिएगा। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो करेक्ट आंसर क्या हो सकता है, देखिए यहाँ पर सिंपली है, पहले गिन लेते हैं। हमने क्या करना भाई, इनमें पहले गिन लेना है। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, सोलह है ना, तो इनको गिनने तो चार चार में तोड़ सकते हैं, नहीं चार चार में, तो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार। अब देखो एक दो, मैंने एक तो उल्टा तीन ही में तोड़ दिया था, इसको चार में कर देते हैं, इसको चार में करेंगे तो आपका हो जाएगा ये वाला।
एक दो तीन चार, ठीक है। तो देखिए सारे में A B C, A B C आ रहा है, तो A B C A, A B C B, A B C A, A B C B, फिर ए बी सी सी, फिर ए बी। देखो सिंपल सा ए बी सी ए आया, फिर ए बी सी बी आया, फिर ए बी सी आया, सी सी आया, तो फिर से ए बी सी ए ही तो आएगा भाई, A B C A, A B C A ही चल रहा था। तो यहाँ पर देखो क्या क्या भरा मैंने, बी भरा, फिर सी भरा, फिर ए भरा, फिर ए भरा। तो बी सी ए ए किस में आ रहा भाई, बी सी ए ए की अगर हम बात करते हैं तो देखा जाए तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है। तो जितने भी लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। क्लियर है सभी लोग? I hope ये क्वेश्चन भी आप सभी को यहाँ पर समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है कि भाई प्रथम दस अभाज्य संख्याओं का औसत बताइए। प्रथम दस अभाज्य संख्याओं का जो है आप सभी को औसत बताते हुए चलना है। तो भाई प्रथम दस अभाज्य संख्याएं कौन कौन सी हो सकती हैं? तो भाई एक तो आपका सबसे छोटी संख्या दो है, ठीक है, तो उसके बाद तीन आता है, फिर पाँच आता है, फिर आपका सात आता है, उसके बाद आपका ग्यारह आता है, क्योंकि नौ तो आपका भाज्य होता है, ग्यारह के बाद तेरह आता है। कितने हो गए भाई? एक दो तीन चार पाँच छः, तेरह के बाद आपका सत्रह आता है, सत्रह के बाद आपका उन्नीस तो होगा नहीं, अट्ठारह उन्नीस, उन्नीस होता है, माफ़ कीजिएगा उन्नीस भी होता है, इक्कीस नहीं होता, तेईस होता है। कितने हो गए भाई? तीन तीन छः तीन नौ, एक और ऐड कर लो भाई, तेईस के बाद आपका छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस होता है, ठीक है। इनको ऐड करके टोटल कितनी संख्या है भाई? दस संख्या है, तो बटे कितना कर देंगे? दस कर देंगे। बस इसी को निकाल लो भाई, इसको हल कर लेते हैं फटाफट, इसको जोड़ लेते हैं भाई, दो से लेकर उनतीस को सबको जोड़ेंगे तो भाई एक सौ उनतीस आएगा। ऐड जोड़ ली देख लीजिएगा, और एक सौ उनतीस बटे दस करेंगे कितना आ जाएगा सर आपका? बारह दशमलव नौ आता है। तो ये अभाज्य संख्याओं एक से लेकर दस तक की अभाज्य संख्याओं का जो आंसर होता है ऑप्शन नंबर जो इसका दिया गया है डी यहाँ पर बिल्कुल, बी जो है यहाँ पर बिल्कुल, सी जो है यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी सी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या बोला गया, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन अगर हम बात करते हैं सिक्सटी एट की, तो दिया गया है दो पाँच बारह सत्ताईस अट्ठावन क्वेश्चन मार्क। तो अगला बताइए क्या हो जाएगा, फटाफट यहाँ पर बताते हुए चलेंगे भाई। दो है, पाँच है, बारह है, सत्ताईस है, अट्ठावन दिया गया है। तो देखिए यहाँ पर क्या हो सकता है, सिंपल सिंपली इसको बिल्कुल सिंपली तरीके से लगाएंगे। दो के बाद पाँच है, यानी कि दो दूनी चार, चार एक क्या हो गया आपका पाँच हो गया। पाँच दूनी दस, देखो दो पाँच दूनी दस, दस और दो कितना हो गया आपका बारह हो गया। बारह दूनी चौबीस, चौबीस और तीन कितना हो गया आपका सत्ताईस, यानी कि गुणे दो प्लस एक गुणे दो प्लस दो गुणे दो प्लस तीन, तो बारह गुणे दो प्लस चार का अंतर आएगा, सॉरी सत्ताईस गुणे दो प्लस चार का अंतर आएगा, तो भाई सत्ताईस दूना चौवन चार अट्ठावन हो जाएगा। अगला अंतर किसका होगा भाई, अट्ठावन गुणे दो प्लस पाँच का अंतर होगा, तो अट्ठावन गुणे दो प्लस पाँच करते हैं, देखिए कितना हो जाएगा। फटाफट यहाँ पर आप लोग प्रयास करते हुए चलेंगे तो बिल्कुल सही जवाब आ रहा है सर, अट्ठावन गुणे दो प्लस पाँच करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा एक सौ इक्कीस, ठीक है। तो एक सौ इक्कीस जितने लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर ए, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। समझ में आ गया सभी को? एक सौ इक्कीस गुणे दो प्लस एक करने में कितना हो जाएगा सर, यहाँ पर आपका एक सौ सॉरी अट्ठावन गुणे दो प्लस पाँच करने में कितना हो जाएगा, यहाँ पर ही हो जाएगा ये। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ से क्या पूछा गया, ध्यान से देखिएगा, एक मिनट रुक जाइए। अगला क्वेश्चन देखिए, दो पाँच ग्यारह सेम क्वेश्चन तो नहीं है, नहीं अलग है। दो पाँच ग्यारह तेईस सैंतालीस है यहाँ पर। फटाफट यहाँ पर जवाब देते हुए चलेंगे। यहाँ पर जो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, दो पाँच दो पाँच है। फिर से यहाँ पर देखा जाए तो ये सीरीज यहाँ पर भाई दो दूनी वाला नहीं चल रहा, क्योंकि यहाँ पर पाँच दूनी दस हो जाएगा, माइनस एक हो जाएगा, तो ये अलग है। ग्यारह दूनी बाईस, एक तेईस तेईस, यानी कि देखो यहाँ पर ये सीरीज चल रहा है कि पहले आ, क्या हुआ है कि गुणे दो प्लस एक हुआ, दो दूनी चार एक पाँच, फिर पाँच दूनी दस माइनस एक हुआ है बराबर पाँच दूनी दस प्लस एक हुआ है, ठीक है, गुणे दो प्लस एक गुणे दो गुणे दो प्लस एक ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस एक तेईस हो जाएगा, ठीक है, और तेईस दूना छियालीस एक कितना हो जाएगा, सैंतालीस हो जाएगा। यानी कि भाई गुणे दो प्लस एक गुणे दो प्लस एक आपका यही सीरीज चल रहा है। तो अगला क्या जाएगा भाई, सैंतालीस गुणे दो प्लस एक करेंगे तो सैंतालीस गुना कितना होता है, चौरानवे, चौरानवे एक कितना हो जाएगा सर आपका, पंचानवे हो जाएगा। तो बिल्कुल सही बात है सर, 95 ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, सी वाला जो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो जितने लोग यहाँ पर सी जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। क्लियर है सभी लोग? चलिए फटाफट यहाँ पर जवाब देते हुए चलेगा। आपको ये क्वेश्चन जो है क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर हम बात करते हैं सत्तर के बारे में। तो यहाँ पर भेड़ों तथा गडेरियों के एक समूह में पैर की संख्या सिरों की संख्या के दोगुने से सोलह अधिक है, तो इसमें भेड़ों की संख्या क्या है। सत्तर नंबर क्वेश्चन है, फटाफट यहाँ पर जवाब देते हुए चलेंगे। इसका जो करेक्ट आंसर आपका क्या हो सकता है, क्वेश्चन नंबर सत्तर देखिए यहाँ पर जवाब देते हुए चलेंगे। बहुत सिंपल सा इस तरह के क्वेश्चन मैं आपको सेम टू सेम ये क्वेश्चन मैं आपको पहले भी करवा चुका हूँ, सेम टू सेम ये क्वेश्चन जो मैं आपको पहले भी करवा चुका हूँ। तो देखिए भेड़ों तथा गडेरियों के एक समूह में पैर की संख्या सिरों की संख्या के दोगुने से सोलह अधिक है। तो यहाँ पर समझिएगा भेड़ है और गडेरिया दिया गया है, तो मान लेते हैं यक्स भेड़ है, वाई गडेरिया है। तो यहाँ पर जो पैरों की संख्या यानी कि ये तो पैरों सिरों की संख्या आ गई, तो पैरों की संख्या क्या होगी भाई, पैरों की संख्या की अगर हम बात करते हैं तो पैरों की जो संख्या होगी भाई, भेड़ के कितने पैर होंगे और गडेरिया के पैर कितने पैर होंगे, तो भेड़ के चार पैर होंगे और गडेरिया तो इंसान होता है ना, उसके दो पैर होंगे, तो दो वाई। तो जो पैरों की संख्या है वो सिरों की संख्या के दोगुने से सोलह अधिक है। समझिएगा एक समय पैर की संख्या सिरों की संख्या के दो गुने से कितना अधिक है भाई आपका, सोलह अधिक है। तो इसमें पूछा गया भेड़ों की संख्या कितनी होगी, तो इस लॉजिक से लगाना चाहिए, तो आप लोग इस लॉजिक से भी लगा सकते हो। देखो कैसे लगेगा, दो यक्स प्लस दो वाई प्लस कितना हो जाएगा सोलह बराबर यहाँ पर कितना है चार यक्स प्लस दो वाई है। अब देखो दो वाई दो वाई कट गया आपका, सिंपली भाई ये दो एक्स को इधर भेजो, चार में से दो गया कितना हो जाएगा दो एक्स बराबर कितना आ जाएगा आपका सोलह, एक्स का मान कितना आ गया आपका आठ आ गया। तो यक्स यानी कि हमने क्या माना था ये भेड़ ही तो है, तो भेड़ों की संख्या कितनी हो जाएगी आठ हो जाएगी। तो इस लॉजिक से यहाँ पर जो इस क्वेश्चन को लगा सकते हैं, तो यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर इसका बी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है भाई, सबको समझ में आ गया? देखिए बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, बहुत सिंपल सा तरीका था। तो जितने लोगों ने यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर बी जवाब दिया है वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। चलिए साथियों आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है कि आप अर्पण अपर्णा एक केक को दो आधे भागों में काटती है तथा उसमें से आधे भाग को, ध्यान देखिएगा, तथा उसमें से आधे भाग को समान आकार के छोटे टुकड़ों में काटती है। प्रत्येक छोटे टुकड़े के आकार का वजन अगर आपका 20 ग्राम है और यदि उसके पास आ, केक के कुल मिलाकर सात टुकड़े हो तो मूल केक का वजन कितना होगा। देखो भैया कितना अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है, भले ही देखने में बहुत टफ लग रहा हो, बट यहाँ पर देखिए इस क्वेश्चन को ऐसे समझिए, इस क्वेश्चन को एक वृत्त के माध्यम से आपको समझाने का प्रयास करते हैं। आपका ये केक है, इसको दो आधे भागों में बांट दिया, ठीक है, ये दो आधे भागों में बांट दिया, आधा नहीं लग रहा है ना, थोड़ा सा एक काम करते हैं, अगर आधा नहीं लग रहा है तो इसको एक मिनट, थोड़ा सा एक मिनट ए लाइन में डाल दें, तो यहाँ पर इसको आधा जैसा बनाते हैं। चलो इसको हमने दो आधे भागों में क्या कर दिया, बांट दिया, और आधे भाग को, जो आधे भाग है उसके सात अलग अलग भागों में बांटा। तो देखो इसको सात अलग भागों में बांटो, दो भाग हो गया, अब कितने भाग हो गए आपके, अभी हो गए एक दो तीन चार भाग हो गया, ठीक है, चार भाग हुआ। इसके बाद सात छोटे छोटे टुकड़ों में बांटो, सबके भाग बराबर होने चाहिए, ठीक है। अभी कितने भाग हुआ भाई, एक दो तीन चार पाँच छः, छः भाग हुआ क्या, एक दो तीन चार पाँच छः, सात भागों में बांटना है तो एक लाइन और खींच देते हैं यहाँ पर, एक दो तीन चार पाँच छः हुआ है। यहाँ पे एक लाइन खींचेंगे तो एक्स्ट्रा हो जाएगा ना, आठवां भाग हो जाएगा, एक दो तीन चार पाँच छः, छः ही भाग करते हैं, माफ़ कीजिएगा, कुल मिला के सात भाग है ना। यहाँ पर एक एक लाइन मिटा दो भाई, एक लाइन मिटा दो, देखिए सात भाग हो गया। देखिए कैसे सात भाग हुआ सुनिएगा। देखो क्वेश्चन कह रहा है कि भाई अपर्णा एक केक को दो आधे भागों में बांटती है तथा उसमें से आधे भाग को समान आकार के छोटे छोटे टुकड़ों में काटती है। प्रत्येक टुकड़े के आकार का वजन 20 ग्राम है। यदि उनके पास केक के कुल सात टुकड़े हो, देखो एक टुकड़ा, दो टुकड़ा, तीन टुकड़ा, चार टुकड़ा, पांच टुकड़ा, छः टुकड़ा, सातवां टुकड़ा ये बड़ा वाला है ना, तो क्लियर है भाई। तो यहाँ पर देखो इसको छः बराबर भागों में बांटा है तो बीस बीस ग्राम के हैं सारे, ये बीस ग्राम, ये भी बीस ग्राम, ये भी बीस ग्राम, ये भी बीस ग्राम, ये भी बीस ग्राम और ये भी आपका बीस ग्राम। तो बीस छक्का कितना हो गया, एक सौ बीस ग्राम आपका इधर आ गया। और ये जो बचा हुआ भाग है बिल्कुल आधा भाग था ना, तो ये भी आपका कितना होगा, एक सौ बीस ग्राम का होगा। तो मिलके कितने आ जाएंगे सर आपके, दो सौ चालीस ग्राम आ जाए। देखिए सिंपल सा क्वेश्चन था, दो सौ चालीस ग्राम यहाँ पर लाना था। तो जितने लोगों ने यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जवाब दिया भाई दो सौ चालीस ग्राम, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। समझ में आ गया सभी लोग को?
बताइए कितना आसान क्वेश्चन था, किस तरीके से इस क्वेश्चन करना था। I hope ये क्वेश्चन भी आप सभी को यहाँ पर समझ में आ गया होगा। क्लियर है भाई? अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या बोला गया, ध्यान से देखिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन था, फिर से एक बार प्रयास करिएगा तो अपने आप आ जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया आपसे यहाँ पर कि एक संख्या के दो बटे तीन में से पचास घटाने पर परिणाम चालीस तथा संख्या के एक बटे चार के जोड़ के समान होता है तो संख्या क्या होगी। जो क्वेश्चन कह रहा है बस वही करो। जो क्वेश्चन कहना चाह रहा है कि एक संख्या के दो बटे तीन में से, मान लेते हैं संख्या कितनी है भाई, यक्स है, यक्स का दो बटे तीन में से पचास घटाने पर परिणाम चालीस तथा संख्या के एक बटे चार यानी कि संख्या का एक बटे चार, संख्या का बटे चार के जोड़ के बराबर होता है। तो इसी को हल करके x का मान निकालना है। तो यहाँ पर देखिए कितना हो जाएगा, दो यक्स माइनस कितना हो जाएगा, तीन पचे पंद्रह यानी कि एक सौ पचास डिवाइड बाई कितना हो जाएगा आपका, तीन हो जाएगा, बराबर चार चौका सोलह यानी कि एक सौ साठ प्लस यक्स डिवाइड बाई कितना है आपका, चार है। इसको हल कर लेते हैं तो भाई जल्दी जल्दी हल करेंगे तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा। इसको हल करने पे आपका एक काम करते हैं ना, एक इस लाइन को मिटाओ, थोड़ा आसान हल करना आपको सिखाते हैं, क्योंकि भाई इसको फिर दोबारा फिर गुणा भाग करने से क्या ही मतलब है। इसको हल करना हो तो यक्स यक्स को एक साइड ले लो और जो नॉर्मल नंबर से उनको एक साइड ले लो। जैसे पचास को इधर भेज देते हैं, एक्स बटे चार को इधर ले आते हैं, तो इधर क्या है दो यक्स बटे तीन माइनस कितना हो जाएगा यक्स बटे चार बराबर, इसको पचास को इधर लेके आएंगे तो चालीस पहले से है, पचास माइनस से आएगा प्लस हो जाएगा तो चालीस और पचास कितना हो जाएगा नब्बे हो जाएगा। अब इसको हल करो, देखो चार और तीन का लासा कितना हो गया बारह, तीन चौका बारह, चार दूनी आठ यक्स माइनस चार तिहाई बारह, तीन एक्स आ जाएगा, ठीक है, बराबर कितना आपका भाई नब्बे है। इसको आगे हल करेंगे, देखिए कितना हो जाएगा भाई, आठ में से तीन गया कितना हो जाएगा पाँच यक्स बराबर, देखो ये जो नीचे बारह दिया गया ये इधर जाएगा तो गुणे में चला जाएगा, नब्बे गुणे कितना हो जाएगा आपका बारह हो जाएगा। अब देखिए पाँच से काट दीजिए, पाँच से काटेंगे तो अट्ठारह पंचे कितना होता है नब्बे, और अट्ठारह गुणे बारह करने पे देखिए बारह अट्ठे छियानवे और बारह का नंबर बारह और नौ कितना होता है बारह और नौ दो ग्यारह इक्कीस होता है, तो दो सौ सोलह आ जाएगा। तो यक्स का मान दो सौ सोलह यानी कि ऑप्शन नंबर जो इसका डी दिया गया है दो सौ सोलह, वो यहाँ पर क्या हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है सभी लोग? तो भैया जितने लोग यहाँ पर जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर डी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। चलिए भाई बहुत ही अच्छी बात है। अगला क्वेश्चन देखा जाए, समझ में आया नहीं समझ में आया? थोड़ा सा देखिए आज वाले टेस्ट में थोड़े से मैथमेटिकल क्वेश्चन ज़्यादा हैं, बट इसको मैथमेटिकल रीजनिंग बोलते हैं, मैथमेटिकल क्वेश्चन नहीं होते हैं ये, बेसिकली आपके मैथमेटिकल क्वेश्चन होते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो इसका डी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए साथियों आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया, ध्यान से देखिएगा कि भाई यदि P का अर्थ प्लस है, Q का अर्थ गुणे है, R का अर्थ भाग है और S का अर्थ माइनस है, तो चौवालीस गुणे इतना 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 का मान क्या हो जाएगा। तो देखिए भाई 44 Q है ना, Q का अर्थ क्या है गुणा, तो गुणे कितना हो जाएगा नाइन। R का अर्थ क्या है भाई भागे है, तो भागे कितना हो जाएगा बारह। उसके बाद S का अर्थ क्या है, ध्यान से देखिए फटाफट, S का अर्थ माइनस है, माइनस छः हो जाएगा। फिर से आपका Q है तो Q का मतलब गुणा ही है, तो आपका गुणे कितना हो जाएगा चार।
उसके बाद प्लस पी का और प्लस है ना तो सोलह हो जाएगा। इसको हल करते भाई चौवालीस गुणे नौ कितना हो जाएगा, चौवालीस गुणे नौ करेंगे तो आपका हो जाएगा, चौवालीस गुणे नौ करने से अच्छा पहले भाग होता है ना तो ज़्यादा आसान हो जाएगा, नौ बटे क्या हो जाएगा बारह कर लो, ठीक है, थोड़ा आसान हो जाएगा। माइनस छः चौका कितना हो जाएगा चौबीस हो जाएगा, प्लस कितना आपका सोलह है। इसको हमने क्यों किया, इसलिए देखो कटना आसान हो गया, तीन चौका बारह, तीन त्रिक्का नौ, चार से काटोगे ग्यारह बार जाएगा, ग्यारह तीन कितना हो जाएगा सर आपका तैंतीस माइनस चौबीस प्लस सोलह, तैंतीस और सोलह जोड़ोगे और चौबीस घटाओगे तो कितना आ जाएगा सर आपका छः तीन नौ, यानी कि उसमें नौ में से चार गया पाँच और तीन एक चार, चार आ गया और यहाँ पर चार में से दो गया दो, यानी कि पच्चीस। यहाँ पर जितने लोग जवाब दे रहे हैं भैया पच्चीस, ऑप्शन नंबर ए, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। चलिए साथियों आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो आपसे पूछा गया है कि निर्देश दिया गया, ध्यान से देखिएगा आपका यहाँ पर निर्देश क्या है। चौहत्तर और पचहत्तर में निर्देश दिया गया है कि दिए गए आरेख को ध्यानपूर्वक अध्ययन करें, आ, करें होगा, इस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। देखिए भाई चौहत्तर और पचहत्तर के लिए दोनों के लिए यही फिगर है। और आपको बताना है कि आरेख में एक हज़ार व्यक्तियों के एक हज़ार व्यक्तियों के उनकी अंग्रेजी, हिंदी और मराठी की जानकारी के संबंध में एक नमूना दर्शाया गया है। कितने लोग सभी भाषी हैं, तो सभी भाषी यानी कि जो ये बिल्कुल बीच में जो तीनों में कॉमन होता है ना, देखो ये तीनों में है, ये जो कोई नंबर दिया गया एक सौ पचहत्तर वाला, ये तीनों में कॉमन है। तो ये सिंपल सा आप इसको देख करके बता सकते थे कि ये एक सौ पचहत्तर लोग आपके जो हैं सभी भाषी हैं, ठीक है। इसको देखना समझ लो भाई, जिसको देखना नहीं आता है। तो यहाँ पे एक सौ पचहत्तर कैसे हुआ, ये तीनों में कॉमन था तो एक सौ पचहत्तर हो गया। अगर जैसे आपसे बोला जाए कि आप बताओ कि भाई ऐसे कितने लोग हैं जो क्या बोलते हैं अंग्रेजी बोल लेते हैं और हिंदी भी बोल लेते हैं, तो अंग्रेजी और हिंदी बोलने वाले देखो यहाँ पर ये अंग्रेजी है, ये हिंदी है, तो इनमें क्या कॉमन है भाई, ये ये नंबर जो है देखा, ये दोनों नंबर जो है कॉमन है, तो एक सौ पचहत्तर प्लस अठहत्तर हो जाता, ऐसा आंसर निकलता। अभी देखो अगला क्वेश्चन देखो समझ में आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि आरेख में वही सेम चीज़ है, कह रहा है कि एक सौ पाँच व्यक्ति कितने भाषाएं बोल सकते हैं, दर्शाता है एक सौ पाँच व्यक्ति। देखो एक सौ पाँच यहाँ पर आ रहा है, देखो ये है एक सौ पाँच, ये देखो ये वाला पार्ट, ये देखिए क्या क्या बोल सकते हैं, ये पार्ट में देखो क्या क्या आ रहा है, ये पार्ट में आपका देखिए मराठी भी आ रहा है और आपका अंग्रेजी भी आ रहा है। क्या हिंदी आ रहा है? नहीं, हिंदी नहीं आ रहा है, क्योंकि हिंदी आता तो आपका एक सौ पचहत्तर भी ऐड हो जाता। तो यहाँ पर एक सौ पाँच में जो है आपका मराठी बोल लेते हैं और आपके क्या बोलते हैं भाई, आपके अंग्रेजी बोल लेते हैं। तो यहाँ पर सेवेंटी फाइव का जो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, मराठी अंग्रेजी, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। देखिए कितना आसान क्वेश्चन पूछा गया था, क्वेश्चन देख करके डरा मत करो, बस क्वेश्चन को लगाने का प्रयास किया करो, ठीक है। चलिए भाई बहुत ही अच्छी बात है, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर हम बात करते हैं किसके बारे में भाई, छिहत्तर के बारे में। तो आपसे पूछा गया है कि एक लकड़ी लड़की है भाई, लकड़ी है नहीं है लड़की है, एक लड़की की तस्वीर की ओर इशारा करते हुए संदीप ने कहा कि उसकी माँ का भाई मेरी माँ के पिता का इकलौता पुत्र है, तो बताइए कि लड़की की माँ का संदीप से क्या संबंध है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस सवाल का जवाब जो है देते हुए चलेंगे सभी लोग। तो भाई लड़की की माँ का भाई, लड़की की इशारा करते हुए संदीप ने कहा कि उसकी माँ का भाई, यानी कि संदीप की माँ, तो मान लेते हैं भाई सॉरी लड़की की तस्वीर की इशारा करते हुए संदीप ने कहा उसकी माँ बोला है, यानी कि लड़की की माँ हो जाएगा, माफ़ कीजिएगा, तस्वीर की जो जो तस्वीर है उसकी बात हो रही है। तो संदीप की माता का भाई, तो संदीप यहाँ पर हो जाता है, इसको मान लेते हैं संदीप है, संदीप की माता, संदीप की माता का भाई, ये मदर हो जाएगा उसका, इनके माता के ब्रदर हो गए। माता की भाई मेरी माता के पिता के इकलौते पुत्र हैं, यानी कि संदीप की माता के पिता के इकलौते पुत्र, यानी कि वही आपके भाई हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या पूछा गया कि बताइए कि लड़की की माँ का संदीप से क्या संबंध है। तो लड़की की माँ जो है संदीप की क्या लगेगी, लड़की की माँ का संदीप से क्या संबंध है, तो भाई लड़की की माँ संदीप की भी माँ होगी, सेम चीज़ है भाई। तो यहाँ पर माँ या मौसी कर सकते हैं, तो ऑप्शन नंबर जो इसका डी दिया गया माँ या मौसी, ये वाला लॉजिक यहाँ पर ज़्यादा लग रहा है, तो आप ऑप्शन नंबर जो इसका डी है यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बहुत सिंपल सा लॉजिक था यहाँ पर। आई होप आपने इस क्वेश्चन को समझा होगा, और अगर आपको क्वेश्चन समझ में आ गया तो बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। तो भाई एक काम करिएगा, अभी एक और क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर क्या कह रहा है, उत्तरी ध्रुवी उत्तर ध्रुवीय का संबंध अगर आपका दक्षिणी ध्रुवीय से है तो कर्क रेखा का संबंध बताइए क्या हो जाएगा। फटाफट यहाँ पर जो है जवाब देते हुए चलेंगे, और इसके बाद वाली क्लास तो देखेंगे देखेंगे, और दो बजे आज वाली क्लास चलेगी अनअकैडमी पर, ठीक है। हिंदी की जो क्लास चलती है दो बजे वाली वो लोग चलेगी चलेगी। और जब भी अभी अभी जो आपका शिक्षक भर्ती परीक्षा की जो तैयारी आपको करवाई जा रही है, साइकोलॉजी वाला, शिक्षण शास्त्र वाला, सबके लिए इंपॉर्टेंट है, बीएड वालों के लिए तो स्पेशली इंपॉर्टेंट है। तो उसका क्लास जो है नेक्स्ट चलेगा अपने यूट्यूब पर ही, तो उसको भी जरूर देखिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पहला कॉमेंट बॉक्स में मैंने पिन जो है कमेंट कर रखा है। तो भैया इसका जवाब देखिए आना शुरू हो गया है। तो अगर हम बात करते हैं सेवेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन की, तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा मकर रेखा। भाई उत्तरी ध्रुव, भाई उत्तरी ध्रुव का संबंध अगर आपका दक्षिणी ध्रुव से है तो कर्क रेखा का संबंध किससे हो जाएगा, मकर रेखा से हो जाएगा, ठीक है। तो बस दोस्तों आज के इस क्लास में सिर्फ इतना ही। अगर आपको क्लास पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, और अगली क्लास में फटाफट फटाफट भाग करके आ जाओ, क्योंकि अगली क्लास भी आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।